सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की हमारी रिवीजन क्लास। और हाँ, अगर आप में से कोई इस वीडियो को वेरी फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो आपको बता दूं, ये daily current affairs वाली क्लास नहीं है, ये हमारी रिवीजन वाली क्लास है। मतलब इसमें हम रिवीजन करते हैं। किनका रिवीजन करते हैं? इसमें 10 STATIC क्वेश्चंस होते हैं। और ये 10 STATIC क्वेश्चंस कौन से होते हैं? ये Current Affairs में जो टॉपिक्स चल रहे हैं वहीं से निकाले गए प्रश्न हैं। जैसे कि जैसे कि अभी कोई ऑर्गेनाइजेशन न्यूज में थी, जैसे कि यूनाइटेड नेशन अभी न्यूज में आया, तो यहाँ पे उसके प्रश्न आपको मिल जाएंगे कि उसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, उसके सेक्रेटरी जनरल कौन है, उसकी स्थापना कब होती है। तो इस तरह से जो STATIC प्रश्न है वो वही लिए जाते हैं या वहीं से लिए जाते हैं जो Current Affairs में टॉपिक्स चल रहे हैं। उसके अलावा 20 क्वेश्चन हम पिछले 6 महीने के Current Affairs के करते हैं और कल के Current Affairs की क्लास के क्वेश्चंस का भी हम लास्ट में रिवीजन करते हैं। तो इस तरह से ये हमारी रिवीजन वाली क्लास बनती है। मतलब कहने का यह है, इसमें हम नया कुछ नहीं पढ़ते, पुरानी चीजों का बार बार रिवीजन करते हैं। कहने को तो ये 40 क्वेश्चन है, लेकिन जब आप इस क्लास को पूरी देखेंगे तो आपको पता लगेगा आप 60 से 70 क्वेश्चन कवर कर रहे हो 12-13 मिनट के अंदर। और daily current affairs वाली क्लास देखना चाहते हो तो उसका अलग से वीडियो अपलोड होता है, वो आप देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की हमारी क्लास। देखिए हमारा पहला प्रश्न क्या है, रिस्ट अश्योर्ड ये किसके आत्मकथा है? गुंडप्पा विश्वनाथ, पूर्व भारतीय कप्तान थे ये क्रिकेट में। और म्यूजियम ऑफ द फ्यूचर ये कहाँ पे स्थित है, जिसे दुनिया की सबसे खूबसूरत इमारत कहा है, दुबई में। इसके अंदर आपको 2071 तक का विश्व का सफर दिखाया गया है तकनीकी विकास के साथ। मतलब आप देख सकते हो ये एक ऐसा म्यूजियम है जिसमें आपको भविष्य दिखाया गया है। अक्सर म्यूजियम में क्या होता है, आपको इतिहास दिखाया जाता है। भारत के बाहर पहला योग विश्वविद्यालय लॉस एंजलिस में है, जिसका नाम स्वामी विवेकानंद जी के नाम पर रखा गया योग विश्वविद्यालय। और योग दिवस 21 जून को मनाते हैं। चाइल्ड बजट पेश करने वाला पहला भारतीय राज्य बना मध्य प्रदेश। और प्रधानमंत्री गति शक्ति के तहत पहला कार्गो टर्मिनल कहाँ पे स्थापित किया गया? तो आंसर होगा Asansol railway station, Paschim Bengal. National ropeway development programme, इसको क्या नाम दिया गया? पर्वतमाला। और आपको याद होगा रोपवे सेवा को सार्वजनिक करने वाला पहला भारतीय शहर बना था वाराणसी। नदियों के लिए अंतर्राष्ट्रीय कार्य दिवस होता है 14 मार्च को, यानी कि international day for action for rivers. इसकी भी थीम थी जैव विविधता के लिए नदियों का महत्व, the importance of rivers for biodiversity. फिर बताओ विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस, वर्ल्ड कंज्यूमर राइट डे, ये होता है 15 मार्च को। इसकी थीम थी फेयर डिजिटल फाइनेंस। हिंदी का साहित्य पुरस्कार किसे मिला था अभी? ये दया प्रकाश सिन्हा को मिला था उनके नाटक सम्राट अशोक के लिए, जबकि अंग्रेजी का मिला था नमिता गोखले को थिंग्स टू लीव बिहाइंड के लिए। अब यहाँ पे एक प्रश्न मैं आपसे पूछूंगा, आपको बताना है 2022 का बुकर पुरस्कार ये किससे मिला है? वैसे 2021 का तो आप जानते होंगे, 2021 का बुकर पुरस्कार मिला था डेमन गलगुट को, ये साउथ अफ्रीका के लेखक है, उनके नॉवल द प्रॉमिस के लिए। और 2021 का इंटरनेशनल बुकर पुरस्कार मिला था डेविड डायोप को, ये फ्रांस के लेखक है, उनके उपन्यास at night all blood is black के लिए। अब बताओ बाफ्ता यानी कि ब्रिटिश एकेडमी फिल्म अवार्ड्स, तो बाफ्ता फिल्म अवार्ड्स 2020 में बेस्ट एक्टर रहे कौन? विल स्मिथ, किंग रिचर्ड नाम की मूवी के लिए। और जो ऑस्कर हैं नाइन्टी फोर्थ नंबर के 2022 में, उसमें भी बेस्ट एक्टर यही रहे इसी मूवी के लिए। बाफ्ता की बात कर रहे हैं हम तो यहाँ पे, तो इसमें बेस्ट फिल्म रही है द पावर ऑफ डॉग, जिसके डायरेक्टर हैं जेन कैंपियन, बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला इनको। और बेस्ट एक्ट्रेस रही है जोआना स्कैनलॉन आफ्टर लव नाम की मूवी के लिए। तो बताइए अभी किसे हंगरी की पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में चुना गया? तो आंसर होगा कैटलिन नोवाक को। हंगरी की कैपिटल होती है बुडापेस्ट। और बताओ किस राज्य के मुख्यमंत्री ने महिलाओं के लिए सुषमा स्वराज पुरस्कार की घोषणा की थी? तो आंसर होगा हरियाणा ने। और सुषमा स्वराज जी से याद होगा, प्रवासी भारतीय केंद्र का नाम सुषमा स्वराज भवन रखा गया था। अब बताओ सेबी का पूर्णकालिक सदस्य किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा अश्विनी भाटिया को। अभी सेबी की पहली महिला अध्यक्ष बनी है माधवी पुरी बुच। अंतर्राष्ट्रीय महिला न्यायाधीश दिवस ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा 10 मार्च को। चलो बताओ यूएस के सुप्रीम कोर्ट में पहली अश्वेत महिला जज कौन बनी है? तो आंसर होगा Ketanji Brown Jackson. On board my years in BCCI नाम की जो ये बुक है ये किसकी आत्मकथा है? रत्नाकर शेट्टी की। ये बीसीसीआई के पहले मुख्य प्रशासनिक अधिकारी थे और अब इसको लॉन्च किया है शरद पवार ने, जो कि बीसीसीआई और आईसीसी के पूर्व अध्यक्ष रह चुके हैं। Skoch state of governance ranking 2021 आई थी, उसमें कौन सा राज्य पहले स्थान पर रहा? तो आंसर होगा आंध्र प्रदेश। और किस राज्य सरकार ने महिला एट द रेट कार्य कार्यक्रम शुरू किया था? तो आंसर होगा कर्नाटक ने, जिसका उद्देश्य था महिलाओं के कार्यबल में भागीदारी को 50% तक बढ़ाना। और किस Bank ने हैशटैग लक्ष्मी फॉर लक्ष्मी को लॉन्च किया था? तो आंसर होगा H D F C mutual fund ने। अच्छा, देश का पहला पूर्ण महिला स्वामित्व वाला फिक्की लेडीज ऑर्गेनाइजेशन औद्योगिक पार्क ये कहाँ पे खोला गया? हैदराबाद में। किस मशहूर गोल्फर खिलाड़ी को world golf hall of fame में शामिल किया गया? टाइगर वुड्स को, यूएस के हैं ये, अमेरिका के गोल्फ प्लेयर हैं। अच्छा, अगर एग्जाम में आपसे पूछा जाए अदिति अशोक का संबंध किससे है, तो ये काफी न्यूज में रहती है, याद रखना इनका संबंध गोल्फ से है। फिर बताइए चिली के सबसे युवा राष्ट्रपति कौन बने? गैब्रियल बोरिक। चिली की कैपिटल सेंटियागो है, करेंसी है पेसो। और आटाकामा का मरुस्थल, जिसे सबसे शुष्कतम मरुस्थल कहा जाता है, वो भी आपको चिली में मिलेगा। महिला विश्व कप इतिहास में 3 शतक लगाने वाली पहली भारतीय कौन बनी? तो आंसर होगा हरमनप्रीत कौर। अभी 2022 में जो वुमेन्स वर्ल्ड कप हुए थे, ये न्यूजीलैंड में हुए थे। चलो अब बताओ उसको किसने जीता और किसको हरा के जीता। किस देश के पूर्व राष्ट्रपति रफीक तरार का निधन हो गया? पाकिस्तान के थे ये, और अभी पाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री बन गए। बताओ कौन बन गए हैं? वैसे यहाँ के प्रेसिडेंट तो आरिफ अलवी है। बताओ 2041 जलवायु बल अंटार्कटिका अभियान में भारत का प्रतिनिधित्व करने के लिए किसे चुना गया? आरुषि वर्मा को। किस राज्य ने मिशन इंद्रधनुष में पहला स्थान हासिल किया? उड़ीसा। ये एक स्वास्थ्य सेवा पहल है जिसे शुरू किया गया था 25 दिसंबर 2014 को। किसे चारधाम परियोजना पर समिति का अध्यक्ष बनाया गया? ए के सीकरी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, इन्होंने कहां पर खेल महाकुंभ को शुरू किया था? गुजरात अहमदाबाद में। भारत की डिजिटल अर्थव्यवस्था 2030 तक कितने तक बढ़ने का अनुमान लगाया गया? 800 अरब डॉलर। किस संस्थान ने role of labour India's development नाम की एक बुक को रिलीज किया? श्रम व रोजगार मंत्रालय ने, जिसके मंत्री हैं भूपेंद्र यादव। नेपाल की किस ट्रांसजेंडर कार्यकर्ता को इंटरनेशनल वुमेन ऑफ करेज पुरस्कार से सम्मानित किया गया? भूमिका श्रेष्ठ को। तो कल के Current Affairs को रिवाइज करते हैं। तो बताओ अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेट दिवस कब मनाया हमने? 29 अक्टूबर को। ये जो दिन है पहला इंटरनेट संदेश भेजने का प्रतीक है, जिसे 1969 में एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में भेजा गया था। उस समय इंटरनेट को आरफा नेट के नाम से जाना जाता था। आरफा नेट का फुल फॉर्म क्या होता है? Advanced research project agency network. बताओ भारत किस देश की वायुसेना के बीच गरुड़ नाम का एक अभ्यास का आयोजन कर रही है, या यूं कहूं कि आयोजन किया गया? तो भारत और फ्रांस के बीच में हुआ ये ये इसका सातवां एडिशन था। ये एक वायुसैन्य अभ्यास था। ये 26 अक्टूबर 2022 को शुरू हुआ और ये 12 नवंबर तक चलेगा। और कहाँ पे शुरू हुआ? तो राजस्थान के जोधपुर वायुसैन्य स्टेशन में। किस राज्य में तराई एलिफेंट रिजर्व बनाने को मंजूरी दी गई? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश में। इस तरह से ये भारत का 33वां और उत्तर प्रदेश का दूसरा एलिफेंट रिजर्व होगा। भारत में प्रोजेक्ट एलिफेंट आया था 1992 में। और वर्ल्ड एलिफेंट डे कब मनाते हैं? 12 अगस्त को मनाते हैं। और इससे पहले 32वें नंबर का एलिफेंट रिजर्व कौन सा था देश का? तमिलनाडु का अगस्त्यमलाई एलिफेंट रिजर्व। अब बताओ अक्टूबर 2022 में किस शहर में सरस फूड फेस्टिवल 2022 का आयोजन किया गया? तो आंसर होगा नई दिल्ली में। अक्टूबर 2022 में ही किस देश में पहले आसियान भारत स्टार्टअप महोत्सव का आयोजन किया गया? तो आंसर होगा इंडोनेशिया में। इंडोनेशिया की नई कैपिटल नुसंतारा है और आसियान का हेडक्वार्टर मिलेगा जकार्ता इंडोनेशिया में। और एक प्रश्न मैंने आपसे पूछा था कि थॉमस कप, जो कि पुरुषों का बैडमिंटन टूर्नामेंट है, उसको पहली बार भारत ने जीता, 14 बार की चैंपियन इंडोनेशिया को हरा करके। और जो उबेर कप होता है महिलाओं का बैडमिंटन टूर्नामेंट, आप बताओ ये किसने जीता और किसको हराया? फिर बताओ स्टॉकहोम में 2022 के नोबेल पुरस्कार समारोह से देश में गंभीर और बढ़ती स्थिति के कारण किस देश को बाहर रखा गया? तो आंसर होगा ईरान को।
और अभी ईरान व्यक्ति थे जिनको एक टैग मिला हुआ था, यानी कि एक पहचान मिली हुई थी दुनिया के सबसे गंदे आदमी की, क्योंकि वो सालों से नहाए नहीं थे। हमने पढ़ा था उनका भी निधन हो गया, नाम बताओ उनका क्या था नाम। अगला प्रश्न हम देखते हैं, आइवरी कोस्ट में भारत के राजदूत कौन बने? एम्बेसडर राजेश रंजन बने। आइवरी कोस्ट अफ्रीकन कंट्री है, कैपिटल यामुसोक्रो है, प्रधानमंत्री है पैट्रिक अची। किस राज्य ने महिला अनुकूल पर्यटन परियोजना को शुरू किया? तो आंसर होगा केरल ने। और कौन सी चाइनीज स्मार्टफोन कंपनी ने लॉन्च के चार साल बाद भारत में अपना वित्तीय सेवा कारोबार बंद कर दिया? तो आंसर होगा शियोमी। तो गाइज ये था आज का आपका रिवीजन वाला सेशन। अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करके एक बार शेयर ज़रूर कर देना। Thank you.